हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम टू टॉपर्स कैफे यूट्यूब चैनल यो सक्सेस इस आवर मोटो रोजी की तरह आज हम लेकर आए हैं 11 अपरिल 2019 के टॉप करेंट अफेर्स कुश्चिन्स जो आपकी आने वाले गोर्मेंट जॉप्स एक्जाम्स एससी यूपी एससी टीटी में या फिर कोई भी एक्जाम्स जिसमें जनरल अवेंडने से करेंट अफेर्स की कुश्चिन्स पूछे जाते हैं उसमें इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो बिना किसी देरी के यह वीडियो शुरू करते हैं श कुश्चन नमबर फन आएम एफ फोरकास्ट इजी टीपी ग्रोट आफ इंडिया फॉर 2019-2022 बी आएम एफेंट दोहजार उन्लीज बीस के लिए भारत के जीडिपी व्रिद्थी का अनुमान कितना लगाया है ऑप्शन नमर बन सेवन पॉइंट री ऑप्शन नमर टू पॉइंट फाइव गया फिर आप्शन नमर फोर सेवन पॉइंट इसका सई आंसर है आप्शन नमर वन सेवन पॉइंट री आएम एफ ने 2019-20 के लिए भारत की जीडिपी ग्रोथ 7.3 परसंट का अनुमान लगाया है 2019-20 के लिए तो 7.3 है और 2020 किसके लिए इन्हों ने जो जीडिपी ग्रोथ फोरकास्ट की है वो है 7.5 परसंट और पता ही है कुछ ही समय पहले ADB और RBI ने भी पिछले हफ़ते भारत की जो है 2019-20 के लिए जीडिपी ग्रोथ 7.4 से घटा कर 7.2 कर दी थी और जो IMF ने है वो भी 7.4 से घटा गए उन्होंने ये 7.3 कर रही है वैसे तो ये जो ADB और RBI के अनुमान से ज्यादा है पर इनके दोरह जो फॉर्कास पिसले साल की गए थी उससे ये 0.1% कम है अगर हम IMF की बात करें तो इसका हेड़कॉर्टर का है वाशिंग्टन डी सी यूनाइटट स्टेट में सी यो इनकी है किस्टिंग लगाते 189 मेंबर्स कंट्रीज इसकी मेंबर्स है और इसकी फाउंडर फाउंडेशन इसकी हुई थी 27 डिसेंबर 1945 को इस तरह की कोश्चिन IMF से लेटेट पूछी जा सकते हैं तो यह भी इंपॉर्टेंट है अब देखते हैं नेक्स्ट कोश्चन कोश्चन नमबर टू विच पीएस्यू है रि के उतकर सी पीएसयू के लिए AI MA Managing India Award 2019 मिला है अप्शन नमर वन इंडियन ओयल कॉर्पोरेशन अप्शन नमर टू ओंगी सी ऑप्शन नमबर त्री गेल या फिर आप्शन नमर फोर सेल इसका सभी आंसर है अप्शन नमर वन इंडियन ओयल कॉर्पोरेशन इंडियन ओयल तो एमा मेरेंजिंग इंडिया अवार्ड 2019 फॉर आउस्टेंडिंग पीएसू आप दे यर मिला है अभी एमा में जो है 11 अलग अलग के टिग्रीज के अवार्ड इस साल दिये गये हैं कहां दिये गये हैं पहले देख लिए दिल्ली में यह समारो था जिसमें हमार जो भूत पूर राष्ट पती हैं परणव मुखर जी उनके द्वारे गी अवार्ड दिये गए थे जूरी में इनके शामिल थे जो नूट्रल थे नूट्रल चेर्मेन एस आरपी संजीव गुएंगा ग्रुप के संजीव गुएंगा जी थे जिनोंने यह अवार्ड डिसाइड किये गहते हैं अवार्ड जो है 11 अलग-अलग कैटिक्री में दिये गएते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं लाइफ टाइम कंटिबूशन आवार्ड अजीम एच्प्रेम जी विप्रो लिमिटेट के आउट्स्टेंडिंग इंस्ट्यूशन बिल्डर परतापसी रेड़डी अप अज़तान यूनी लीवल लिमिटेट लाइफ टाइम कंटिबूशन टू मीडिया महंदर मोहन गुपता चेर्में एंड मैनेजिंग डिरेक्टर जागरनट प्रकाशन लिमिटेट एंड एडिटर दनिक जागरनट के और आउटस्टेंडिंग कंटिबूशन टू मीडिया उ के अरु था इंडिया के चेर्में और सिऑ एंडियन अबनिकि ओप धया रियविज्य अवर्ड दिया गया संजीीग को इंडियन मू परप अर्प ये दिया डिया गया है राजकुमार हिरानिक हो उनकी फ्लिम संजु के लिए अब देखते हैं, नेक्स्ट कॉस्चिन, कॉस्चिन अमगर थी, विच कंट्री हैस बिकम दे हाइस रिस्पियंट और रिमिट्टेंस इन दे वर्ल्ड अकॉर्डी टु वर्ल्ड लाइक लेटेस माइगरेशन एंड डेवलप्मेंट परीफ, विच्विव बैंक के नवीन्तम, प्रवाशन और विकास संसिप्त के अनुसार कॉन सा देश दुनिया में प्रेशन का सरवादिक नाव प्राप्त करने वाला देश बन गया हैं, अगर हम सिंपल लेंग्वेज में कहों तो जैसे कि किसी कंट्री के लोग जो है किसी दूसरी कं प्राप्त हुआ है किसी दूसरे देश से उसके citizen द्वारा तो इसका options है, इंडिया, option number two, चाइना, option number three, मैक्सिको, यह option number four, फिलिपिन्स, इसका सही answer है, option number one, इंडिया, ठीक है, इंडिया, नमबर वन पे स्टेंड होता है अगर बात की जाए कि उसकी जो सिटीजन है जो भार विदेश में काम कर रहे हैं और अपने परिवार या घर पे अगर वो पैसा भीज रहे हैं तो कितना पैसा इसके थूरू इंडिया को रिसीव हुआ है वो है 79 बिलियन यूएस डॉलर इंड सीव फॉर्थ नमबर पर फिलिपिन्स 24 बिलियन यूएस डॉलर के साथ और फिफ्ट नमबर पर एजब्ट 29 बिलियन यूएस डॉलर के साथ अब देखते है नेक्स्ट क्ष्ट खोंक नमबर फोन बोल्ड कुरूशेथ 2019 इस जाइंट मिलिट्री एक्सराइज एट्स रस और विछ टू कंट्री बोल्ड कुरुचेत 2019 किंदो देशों का सज्युक्त सैनने अभ्यास है औप्षिन नमर वन इंडिया शिलंका औप्षिन नमर टू इंडिया सिंगापुर औप्षिन नमर तुर इंडिया यूएस या फिर आप्षिन इंडिया रश्या इसका सही आंसर है इंडिया सिंगापूर इंडिया और सिंगापूर के जोएंट इमिलेटरी एक्सेस जो अभी 8 एप्रेल में जहासी में स्टार्ट हुई है जहासी में स्टार्ट हुई है इसको बॉल्ड कुरुप्चे 2019 पहा गया है यह इनका 12th सिंस्क्रा ट्वेल्फ एडिशन है यह जहांसी उत्तर प्रदेश में यह शुरू हो चुका है एट अप्रेल से तीन दिवेदी तीन दिवेदी यह अभ्यास सेंड होगा जिसमें सेंड तक्निक दिविक्सित करने सम्मूंदे शिक्षा को बढ़ाने और आतांगबात के खिलाव राष्ट स्बाइशन बन गया है जिसे नाश्नल ग्रीन ट्रेशन अधिकरन एन ग्रीफ से आईएस से प्रमान प्राप्त हुआ है आप्शन नमर वन जैपूर आप्शन नमर 2 गौहाती ऑप्शन न्यू डैली या फिर आप्शन नमर 4 कोटा तो कौन सा रेल्बेश टेशन है वह railway station एक Guwahati जिससे NGT की तरफ से Green ISO Certification दिया गया है क्यों दिया गया है क्योंकि यह जो है अपने जो यह देखिए गवाटी का रेलवे station है इसी के लिए उनको ISO द्वारा प्रमान प्राप्त हुआ है अब यह जो है ISO Certificate बहुत से Certificate होते हैं ISO में उसी ISO में उनको जो Certificate नंबर दिया गया है वह है 14,000 वंड 14,000 वंड है Certificate जिससे 2015 में अपगरेट या कुछ चेंज इस उसमें लाए गयते हैं इसलिए जो इस्टेशन का प्रमान पत्र जो गवार्टी को दिया जाएगा वह ISO 14001-2015 होगा यह भी पूछी सकते की कौन सा ISO Certificate गवार्टी रिविश्टेशन को मिला है अब देखते हैं नेक्स्ट कुश्चन कुश्चन नमर शिक्स ऑन CRPF बेलो डे विच एप वो जॉंच में प्रेजिटेंट रामनात कोविंद फॉर फैमिलीज ऑफ मार्टर्ड CRPF टूप्स CRPF वीरता दिवस पर राष्टपती रामनात कोविंद ने शहीद CRPF सैनिकों के परिवार के लिए कौन सा एप लॉंच किया है आप्शन नमर वन भारत के वीर, आप्शन नमर तू वीर परिवार एप आप्शन नमर त्री वीर शहीद एप या फिर आप्शन नमर फॉर अरमान एप तो कौन सा app लाँच किया गया थाkład 10 वेलोड डी में जो वीर परिवार आवावार्ट यह बंक फार यह उन लोग के लिए सब हैं इस प्रशिद्रे फज़्ट परिवार वालों के लिए ताकि टारेख कॉंटेक्ट डारे इंका के बीच यानकी जो CRPF अधिकारी और शहीद वेकर्मियों के बीच में इंट्रफरेंस के रूप में काम करेगा यानकी वो डिरेक्ट उसके तुरू कॉंटक्ट में रहेंगे कोई भी अगर अनुदान उनको दिया जाएगा कोई भी उनको फंड या पैसा या पैंचन की लाफ जो भी है उनके बाद में अगर कोई ज। कि जानकारी है वो डिरेक्ट इस app के थूर्प प्राप्त कर सकेंगे और रियल टाइम में इनको जो भी सोईधा जो भी साहता प्रदान की जाएगी इस एब के तुरू वह रियल टाइम वास्तविक समय में प्रदान की जाएगी कोई भी कोई भी फिल्टर या बीच के में कोई कि नहीं मतलब होगा इसमें ठीक है एंड्रोइट पर आधारेट के एब होगा और किसी आप स्टोर में नहीं यह मिलेगा यह सिधा परिवार वालों के फोन पर शुरक्ति रूप से इंस्टॉल किया जाएगा अब देखते हैं नेक्स्ट कुश्चन कुश्चन नम्बर सेवन वाट इस दे नेम ऑफ इंडिया फर्स्ट इंडी जीनियस डिजाइंड एंड डेवलोप्ट आर्टिलरी गर्ण डेस्ट वस परेंड इस नमें शामिल किया गया है। तो इस आपका नाम क्या है। नहीं उस गन का नाम क्या है उस गन का नाम है, क्या वोफॉर स, उप्चिन नमबर 2 धनुष, उप्चिन नमर 3 M77 hovitzer या फी उप्चिन नमबर 4 लाइट field gun यह बहुत अभी न्यूज में था, तो उसका स सब्सक्राइब करें जो है इंडिया का पहला थ्वदेशी रूप से डिजाइन और विक्सिर्ट अर्टली गन है इसे हाल ही में भारतिय सेना में शामिल किया गया है अभी इसके इंडियन आर्मी में शामिल किये गए हैं वोफोर्स के डिजाइन पर यह बेश्ट है इसको जो है देशी बोफोर्स भी कहा जा रहा है वोफोर्स के डिजाइन पर यह बेश्ट है और 155 mm 545 के लिबर वाला यह टोगन परनायली वाली यह आर्टिलेरी गन है और इसको कहीं भी कहीं भी किसी भी इलाके में तेनाद कर सकते हैं बताय दिया था बोफोर्स होविट्सर के डिजाइन पर यह बेश्ट है और इसको किसने बनाए गया है और डियाडियो पीजी एस्यू डीपी एस्यू बीएल और सेल जिसने अपनी स्टील दिया इनको उनके योगदान के बाद यह अटली गन डवलप्ड हो पाई है ऑब्य इसका रोल तो रहेगा ही इसमें अब देखते नेक्स्ट कुष्टन कुष्टन नमबर एट केने सेट इस दी पार्लेमेंट और विच आप फॉल्विंग कंट्री केने सेट निमिगलेखत में से किस देश की संसद है ऑप्शन नमबर बन इस्राइल ऑप्शन नमबर टू इर जान ऑप्शन नमबर त्री माल्डीव्स या फिर ऑप्शन नमर फूर श्री लंका तो यह कहां की संसद है यह संसद है इसराइल की एक कुष्टन इसलिए पूछा गया है कि अभी हाली फिलाइन में किने से जो पार्लेमेंट इसराइल की अभी वहां पे चुनाव हुए हैं और 120 सीट्स के लिए जो हैं आराउंड 14 पार्टी इस वोर्टिंग इलेक्शन में पाट लिया है तो एक्जाम पॉइंट ऑफ यूजी इंपॉर्टन कुष्टन हो सकता है कि किने से किस कहां की पार्लेमेंट है अब देखते हैं नेक्स्ट कुष्टन मिस्टर करनम सेकर इस गोईंग टो टेक ओवर एस M.D.C.O. ऑफ विच फॉलोविंग बैंक फॉम जुलाई फस्ट करनम सेकर जी एक जुलाई से निमंद में से किस बैंक की M.D.C.O. के रूट में कारिबार समालने जा रहे हैं आप्शन नम्र 1 आययों बैंक आप्शन नम्र 2 बैंक कई बढ़ोदा ऑप्शन नम्र 3 देना बैंक या फिर आप्शन आम्पर फॉर विज्या बैंक सही आंसर इसका ऑप्शन नमबर वन इंडियन ओवर्सीज बैंक इंडियन ओवर्सीज बैंक में ये एक जुलाई से एमडी और सीयों के रूप में ये लोग ये ड्राइन करने जा रहा है अब देखते हैं नेक्स्ट कुश्शन कुश्शन नमबर टैन एस पर लेटेस्ट डाटा फ्रा वर्ल्ड गोल्ड कॉंसिल वाट इस दी रेंग ऑफ इंडिया अमंग कंट्री इन टर्म आफ येलो मेटल रिजर्फ वर्ल्ड गोल्ड कॉंसिल के नविंतम आकडों के अनुसार एलो मेटल रिजर्फ में भारत की रेंग क्या है ऑप्शन नमबर वन एलेवनhin ऑप्शन नमबर टू त्रीक इ 혹시 ऑप्शन नमबर फो शिक्स रंग två इन सब्सम्सरेस का ऑप्शन नमबर वन 11 ए उनलए इस एक येलो doubt ह॥ गोल्ड मेटल डिजर्व में जो अभी जो वर्ल्ड ड्रोल्ड कॉंसल की जो रिपोर्ट आई ये उसके साथ से इंडिया की रैंक 11 है और इसी के साथ इंडिया की जो इगोर्ड डिजर्व है इसमें लगभख 1.7 टन का इजाफा हुआ है यह आप देख सकते हैं यह है उनकी रिपोर्ट इसमें टॉक पर है यूनाटेड इस्टेट ही यूनाटेड इस्टेट के बाद एराउंड 8133 अब सही पर पहुत है चाइना हो गया और रशिया इनमें जो है पिछले कुछ समय में जो गोल्ड टर्न गोल्ड डिजर्व में इजाफा हुआ है तो यह था आखरी कोश्चन वो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए एंड मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ कि जल्द ही मैं SSC के रिलेटेड प्रीवेस लियर्स कोश्चन की वीडियो लेने लाने जा रहा हूं जिसमें पिछले दस साल में जितने भी SSC में एक्जाम हो हैं चाहे वो CHSLO, STENO की एक्जाम हो, CGL की एक्जाम हो, MTS की एक्जाम हो उसके सारे 10 years कोश्चन की एक सीरीज में लेकर लाने जा रहा हूं ताकि जो SSC की आने वाले एक्जाम में आपको यह हलपफुल हो सके, अब SSC CHSLO का एक्जाम होने वाले हैं, उसमें एक्जाम आपकी पर्परेशन इसमें जो वीडियो होंगी, वो बहुत हलपफुल होने व तो उस नोटिफिकेशन को अगर आप विस नहीं करना चाहते हैं तो इस चैनल को लाइक कीजिए और जितने भी लोग SSC की तियारी कर रहे हैं उनके साथ इसको शेयर कीजिए, थैंक यू